नमस्कार दोस्तों, जय माता दी। World Best Magic में आपका हार्दिक स्वागत है। कैसे हैं आप सब? ये बताने के लिए कमेंट बॉक्स में जय माता दी जरूर लिखें। माता रानी सबका कल्याण करेगी। दोस्तों, आज हम बात करेंगे गणेश चतुर्थी व गणेश महोत्सव का पर्व 2019 में कब मनाया जाएगा, गणेश पूजा का शुभ मुहूर्त क्या है और संपूर्ण पूजा व स्थापना विधि के बारे में पूरी जानकारी के लिए अंत तक इस वीडियो के साथ बने रहें। दोस्तों, अगर आप World Best Magic चैनल को पहली बार देख रहे हैं तो रेड कलर के सब्सक्राइब बटन को क्लिक कर दीजिए और घंटी का बटन दबा दें ताकि नए वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। अगर आपको यह वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक और कमेंट करके ज़रूर बताएं। साथ ही इस वीडियो को अपने दोस्तों और रिश्तेदारों के साथ अवश्य शेयर करें। तो आइए शुरू करते हैं। दोस्तों, गणेश चतुर्थी का पर्व पूरे देश में बड़ी धूमधाम से मनाया जाता है। गणेश चतुर्थी का पर्व भाद्रपद मास के शुक्ल पक्ष की चतुर्थी तिथि को मनाया जाता है। इस गणेश चतुर्थी को भगवान गणेश की जयंती के रूप में मनाया जाता है, इसलिए यह चतुर्थी साल भर की सभी चतुर्थी तिथियों में सबसे खास मानी जाती है। गणेश चतुर्थी का उत्सव लगभग 10 दिनों तक चलता है, जिस कारण इसे गणेश महोत्सव पर्व के नाम से भी जाना जाता है। गणेश चतुर्थी से गणेश जी का उत्सव गणपति प्रतिमा की स्थापना कर उनकी पूजा से आरंभ होता है और लगातार 10 दिनों तक घर में रखकर अनंत चतुर्दशी के दिन बप्पा की विदाई की जाती है। गणेश विसर्जन के साथ ही गणेश महोत्सव की समाप्ति होती है। इस पर्व में लोग अपनी इच्छा के अनुसार 5, 7 या 10 दिन तक अपने घरों में बप्पा को विराजमान करते हैं। गणेश चतुर्थी के पर्व में यश, सम्मान, समृद्धि और सुख के लिए गणेश जी की पूजा की जाती है। विघ्नहर्ता गणेश जी का विधि विधान और पूरे मन से किया गया पूजन मनचाहा फल प्रदान करता है। शास्त्रों के अनुसार इस पर्व में मध्याह्न के समय की मध्याह्न व्यापिनी चतुर्थी ली जाती है। दोस्तों, साल 2019 में गणेश चतुर्थी का पर्व 2 सितंबर 2019 दिन सोमवार को मनाया जाएगा और चतुर्थी तिथि का प्रारंभ 2 सितंबर 2019 को चार बजकर छप्पन मिनट से लेकर चतुर्थी तिथि का समापन 3 सितंबर 2019 को एक बजकर तिरपन मिनट पर होगा और मध्याह्न गणेश पूजा का शुभ मुहूर्त ग्यारह बजकर पाँच मिनट से लेकर तेरह बजकर छत्तीस मिनट तक होगा।
और 2 सितंबर को चंद्र दर्शन से बचने का समय रात आठ बजकर पचपन मिनट से लेकर इक्कीस बजकर पाँच मिनट पर होगा। दोस्तों, अब हम बात करेंगे गणेश स्थापना व पूजा विधि के बारे में। दोस्तों, गणेश चतुर्थी के दिन प्रातःकाल उठकर स्नान आदि करके स्वच्छ वस्त्र धारण करें। फिर भगवान गणेश जी की प्रतिमा बनाएं या घर लाएं। इस दिन ढोल बाजे के साथ लोग गणेश जी को अपने घर लाते हैं। इसके बाद एक कलश में जल भरकर उसे कपड़े से बांधा जाता है और इसी पर गणेश जी की प्रतिमा की स्थापना की जाती है। इसके बाद प्रतिमा पर सिंदूर व दूर्वा चढ़ाकर विधि विधान के साथ पूजा अर्चना करें और दक्षिणा अर्पित करने के बाद लड्डुओं का भोग लगाया जाता है। तत्पश्चात गणेश जी का पूजन सायंकाल के समय कर गणेश चतुर्थी कथा, गणेश चालीसा व गणेश जी की आरती करनी चाहिए। पूजा के पश्चात दृष्टि नीची रखते हुए चंद्रमा को अर्घ दिया जाता है। मान्यता है कि इस दिन चंद्रमा के दर्शन नहीं करने चाहिए। इसके बाद ब्राह्मणों को भोजन करवाकर उन्हें दक्षिणा देनी चाहिए। तो दोस्तों, ये जानकारी आपको कैसी लगी हमें कमेंट करके अवश्य बताएं और इस वीडियो को एक लाइक ज़रूर दें। साथ ही साथ इस वीडियो को फेसबुक और व्हाट्सएप पे अपने दोस्तों और रिश्तेदारों के साथ अवश्य शेयर करें और हमारे YouTube channel world best magic से जुड़ने के लिए रेड कलर के सब्सक्राइब बटन को अवश्य क्लिक करें और साथ ही साथ घंटी का बटन दबा दें ताकि नए वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। फिर मुलाकात होगी किसी नई जानकारी के साथ। धन्यवाद।